हेलो फ्रेंड्स, Kamini ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही में प्रेस कर दीजिएगा बेल आइकन के बटन को, जिससे मेरे वीडियो की जो भी नोटिफिकेशंस आएंगी तो वो आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी। तो आइए आगे देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमने राजमा को रात भर भिगो करके ले लिया है। जब भी राजमा बनाएं तो उसे रात भर भिगो दें। तो मैंने आपको हाथों से दबाकर भी दिखाया कि ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो गए हैं। तो इस तरीके से भिगो के जब राजमा बनाते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बनते हैं। कुछ लोग इंस्टेंट भी बनाते हैं लेकिन वो टेस्ट नहीं आता है। तो बस इस तरीके से हमने राजमा को अच्छे से धो लिया है दो से तीन बार। अब हम इसको कुकर में डाल देंगे और इसमें हम पानी डालेंगे। तो यहाँ पे हमने पानी डाल दिया है। राजमा से ऊपर ही हमें पानी को रखना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। साथ ही में मैंने थोड़ा सा इसमें नमक डाल दिया है, थोड़ा ही नमक डालें। साथ ही में मैंने इसमें हाफ तेज पत्ता डाल दिया है, ये बड़ा वाला था तो मैंने हाफ करके ही डाला है। तो एक मैंने यहाँ पे मोटी इलायची ले ली है और छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा ले लिया, एक मैंने लौंग ले ली है। अगर आपके पास लौंग ज़्यादा हो तो आप दो तीन भी डाल सकते हैं, मेरे पास थी नहीं तो मैंने एक ही डाल दी क्योंकि मुझे एक ही मिली थी। तो यहाँ पे हमने गैस पे प्रेशर कुकर को चढ़ा दिया है। एक सीटी हम तेज़ गैस पे लगाएंगे और दो तीन हम धीरे गैस पे लगा लेंगे। तो लीजिए, हम बातों बातों में ही हमारी सीटियाँ भी आ गई हैं। प्रेशर को अपने आप रिलीज़ होने दें। और अब आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट तरीके से हमारे राजमा बढ़िया तरीके से कुक हो गए हैं। तो जितने बढ़िया राजमा अच्छे से उबल जाएंगे उतनी ही बढ़िया सब्जी बनेगी। तो यहाँ पे मैंने सात आठ लहसुन की कलियाँ, दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा, तीन टमाटर और चार प्याज ले लिए हैं। तो इनको हम मिक्सी में अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई चढ़ा दी है, तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें जीरा डाल देंगे। एक पिंच मैं यहाँ पे हींग ऐड करूँगी, हींग ज़रूर ऐड कीजिएगा। साथ ही में जो हमने प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था उसको भी हम डालेंगे। तो इस तरीके से मैं चमचे के ऊपर ही इसको डाल रही हूँ क्योंकि डायरेक्ट डाल देंगे तेल बहुत ज़्यादा गर्म है तो छींटे आ सकते हैं। तो बस सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे, तेल में अच्छे से इन्हें हम भून लेंगे। तो फ्लेम को यहाँ पे आप हाई कर सकते हैं। हाई फ्लेम पे ही मैंने प्याज को अच्छे से भून लिया है। तो अब यहाँ पे प्याज अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें डालेंगे मसाले। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच रेड चिली पाउडर डाल दिया है, साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी हाफ़ छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और यहाँ पे एक से डेढ़ चम्मच मैंने भर के धनिया पाउडर डाला है। इसको डालने से हमारी ग्रेवी भी गाढ़ी होती है और टेस्ट तो बहुत ही बढ़िया आता है। साथ ही में मैंने कस्तूरी मेथी डाली है, इससे तो बहुत ही गजब का टेस्ट आता है। साथ में थोड़ा नमक ऐड करें, नमक हिसाब से ही डालें क्योंकि हमने बॉईल करते समय भी नमक ऐड किया था। तो बस अब हम टमाटर की प्यूरी डाल के सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चलाते हुए ही हम इन्हें भूनेंगे। तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पे पानी ऐड किया है, मिक्सी के जार में ही थोड़ा पानी डाला, इसको हमने इसमें ऐड कर दिया क्योंकि मिक्सी के जार में भी थोड़ा बहुत मसाला लगा हुआ था। तो इसको अब हम कवर कर देंगे और बढ़िया तरीके से मसाले को पका लेंगे। तो देखिए आप, मसाला हमारा बहुत ही बढ़िया से पक रहा है और तेल भी इसमें से रिलीज़ हो गया है। तो इसको हम मिक्स कर लेंगे चलाते हुए ही। जितना बढ़िया तरीके से मसाला हम पका लेंगे ना, उतना ही बढ़िया हमारी rajma ki sabji बनके बिल्कुल तैयार होगी। यकीन मानिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आप बनाएंगे ना तो आपकी सब्ज़ी भी बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो दोबारा से हमने इसे कवर कर दिया है और बहुत ही बढ़िया तरीके से मसाला हमारा पक गया है, आप देख सकते हैं। इस मसाले को हमने दो बार कवर करके पकाया है क्योंकि जितना बढ़िया से मसाला हमारा भुना हुआ होगा उतनी ही परफेक्ट हमारी सब्ज़ी बनेगी। तो बस ट्रिक्स को फॉलो करिए और मसाले को बढ़िया से भून लीजिए। तो अब हम डालेंगे इसमें बॉयल किया हुआ राजमा। तो राजमा में जो हमने खड़े मसाले डाले थे ना, उसके साथ ही में हम इसको ग्रेवी में डाल देंगे। तो बस राजमा हमने डाल लिया है, अब हम इसको मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कलर तो वैसे ही कितना बढ़िया आ गया है और हम इनको दोबारा से कवर कर देंगे ताकि जो हमारे मसाले हैं वो राजमा में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएं। तो लीजिए, राजमा में हमारे मसाले अच्छे से एब्जॉर्ब भी हो गए हैं और इसमें कलर कितना बढ़िया आ गया है आप खुद ही देख सकते हैं, मुझे बताने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो बस इस स्टेज पे मैं डाल दूंगी एक चम्मच गरम मसाला। इससे तो हमारे राजमा में बहुत ही बढ़िया स्वाद आएगा ही, साथ में कलर भी बहुत ही बढ़िया आएगा। तो बस राजमा में हम गरम मसाले को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और भाई अब धनिया के बिना तो हर सब्जी अधूरी ही रहती है ना, तो बस धनिया को भी हम ऊपर से डाल देंगे। और फ्लेम को यहाँ पे अब मैंने बंद कर दिया है। तो चलिए भाई राजमा को भी हम मिक्स कर लेते हैं। तो लीजिए धनिया भी हमने राजमा में मिक्स कर ली है। तो आप खुद ही देख सकते हैं कितनी बढ़िया हमारी सब्जी बन के तैयार हुई है।
आप देख सकते हैं, कलर तो बहुत ही बढ़िया आया है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, इस तरीके से बनाएंगे ना तो आपकी सब्ज़ी भी इसी तरीके से बनेगी। तो थोड़ी देर रखने के बाद में ये और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो यहाँ पे हमने एक सर्विंग बोल ले लिया है। तो, तो चलिए भाई इसको भी कर लेते हैं सर्व बिना देरी किए हुए ही। तो आ गया ना आपके मुंह में भी पानी। तो यकीन मानिए फ्रेंड्स, ट्रिक्स को फॉलो कीजिए। बेसिक सिंपल घर के मसालों से ही हमने इतना बढ़िया सुपर डुपर टेस्टी एकदम गाढ़ा मज़ेदार राजमा बना के तैयार किया है। आपने खुद ही देखा है, हमने इसमें बाहर से कुछ भी नहीं डाला है। बेसिक बस घर के ही सिंपल मसालों से हमने इतना बढ़िया इतना शानदार राजमा बना के तैयार किया है। चावल मिल जाए तो फिर बात ही क्या है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।